अगर आपको पता चले अकाश में जो तारे हैं अब वो हमें कभी ना दिखे तो क्यासा होगा आपका रियाक्शन शॉप राइट ना बेट इस इस दा ट्रूथ बिल्कुल सही सुना आपने कुछ सालों पहले आसमान तारों से भरा रहता था पर अब आकाश में कुछ गिने चुने ही तारे दिखाये देते हैं या दिखते ही नहीं ऐसा इसलिए क्योंके आसमान में तारों की बंने की पिक्रिया बंद हो चुकी है इन सिंपल वर्ड स्टार को बिनाने वाले मेनिफेक्चर ग्लैंड अब बंध हो चुके हैं भारती वैज्ञानिकों ने दुनिया के सबसे बड़े डालिक स्कॉप से पिचासी सो तारा मंडलों के निरक्शन के बाद तारे ना बनने के कारणों का पता लगाया है इंडियन साइंटिस द्वारा की गई इस रिसर्च को पंदा अक्टूबर के पर्स्टीजियूस ब्रिटिस चॉर्णल नेचर में पपदुश किया गया है शोत से पदा चला है कि शुवातियों मंडलों में 100-200 करोड साल तक ही गैसियां अन्यों तेजी से तारे बनने की और उसके बाद हाइडरोजन गैस का होने के कारणों उसे तारे बनने की प्रक्रिया धीमी हो गई और आखिर में वह प्रक्रिया बंध हो गई यानि हाइडरोजन गैस मॉलेक्योल्स खतम होने के कारण तारे अब नहीं बन सकते हैं बताया जा रहा है कि यह तारों की प्रक्रिया क्या बंध होने का प्रत्यक्ष प्रामान के साथ डिफाइन करने वाला पहला रिसर्च है इस रिचर्च में जाइन्ट मेट्रोवेव रेडियो टेलिसकोप यानि GMRT का प्रियोग किया गया है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट करना ना भूलें जैसे कि आप तो जानते हैं चैनल का नाम है अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और हमारा साथ दीजिए